तो हेलो गाईज कैसे हो आप लोग उमीद करता हो आप लोग बढ़ियाओंगे आज हम दोबारा से खेलने जारे लास्ट डे रूल सर्वेवल तो गाईज आज हमारे रेंग सर्व में होने वाले डे नमबर टू तो गाईज हम तुणने वाले लोकेशन कंपोनेट मॉंस्टर क तो गाईज कंपोनेट मॉंस्टर के माणने से कितना कंपोनेट मिलता है कितना हमें कंपोनेट से स्पेर मिलता है वो भी आप आपको पता लेगेगा आज तो गाईज जिसको भी हमारे साथ खेलना हो तो डिस्कॉर्ट में चोईन हो जाना क्योंकि अभी दो बंदे को मेरे आ तो पहले से ही आ चुके तो अभी तिन बंदे लेने हैं तो जल्दी से हमारे डिस्कोर पे जोईन हो जाना डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा नहीं तो कमेंट पिंक कर दूंगा में तो उधर से आप जोईन हो जाना तो जल्दी से अभी हम बाइक बाहर निकलते और हमारा फ्रेंड तो खोल देगा तो जल्दी से मैं इधर ओयल देता हूं फ्यूल डाल देता हूं तो अभी हम चलते हमारी लोकेशन पे तो खोलो यार खोल दिया तो अभी हमारा फ्रेंड भी हमारे साथ ही आएगा तो जल्दी से चलते हैं अभी थोड़ा ही दूर है कि हम हारबर पे जा रहे हारबर पे दो एक दो monster रहते हैं तो उधर से आधे कितने जूठ मिलते हूं देखते हैं कि तो अभि हम अंदर जाएंगे हम कै दो हमारे पास मास्क नहीं है यह एऊसे ही हम निकल पड़े तो एकluent स्ट हमें मिल गया यह भी बहुत खतना हो यह आपने ने अपको एकम मर्यदी हो सकता तो प्टीस के पास आपको किसी कर निचाट यहां तो थिलेगे। मोंस्टर त्रुणने और मारने तो फ़ाई जल्दी से हमको स्पेर मिल जाएंगे इससे बहुत स्पेर मिलते है कंपोनेन इन मोंस्टर से इकडुbig म्स अंच और मrånाकु म मन अंच गाय तो इसको माणते है भाई यह भाई यह भुवत ख्तनाक संच मोंस्टर अभी अभी खतम की सब्सक्राइब नहीं थोड़ा क्वर्वें चुका है हम फिसरी लोकेशन पर आते हैं तो यार पेले सब्सक्राइब नहीं क्या है क्योंकि हमारे इडियेशंड देख सकते हो और मेरा हैल्था देख सकते हो तो मेरे फ्रेंड का एक कोछ एएस याल है लगार दूर नहीं है ठोड़े दूरे तो जल्दी शेले भगाते गाड़ी और जल्दीसे चलते हमारे बेश के उपर क्योंकि मेरे पास मेडी किट भी नहीं है तो जल्दी से अभी जाना पड़ेगा बेस के उपर तो मैं आ चुका हूँ और जल्दी से अंधर चलते हैं जाके मर जाएंगे कोई बाती तो काईज में मर चुका हूँ तो जल्दी से अभी बाहर आ गए मैं तो अभी जितने भी हमें देखेज़के कितने सार एक सभ्क चौड़ जाते हमे पर तो सब कचरवी उठा लेंगे तो जितने कंपोने मिले थे ना वह सब भी हम वैक में रख देंगे अभी बेस में तो ज्यादा कंपोने मिल दे यार 40 पुचा साथ मतलब की चेसोगे शाड़े 6500 के करीब हमें दो मोंस् तो अभी हमने सब सामान रख दिया है तो यह मचेट मेरे फ्रेंड को दे देता हूं कि इमर्चंसी में काम आएगा तो अभी मैं अभी मास्क भी ले लेता हूं यार क्योंकि मास्क की जरूरत बहुत पड़ते हैं तो अभी चलते जल्दी से अभी भटेयों किदर की हमारी टु के ढणब करें समगा है तो यह वहारा फ्रेंड भी बेट चुका है तो अभी चलते जल्दी से और पर के पिछे तो जिसको भी नहीं पता कर सुछ कű criança कौनसे रहते दोवार फेले वाले उंस्ट्र रहते हैं तो मैं कई बार उसको मार की आया था पर पहले तब मैंने तो ये मेरा वीडियो बनाने का एक ही मकसद एक बंदे ने कमेंट किया था इसलिए मैं वीडियो बना रहा हुँ इसका तो अभी तक तो मेरे को मॉंस्टर नहीं दखे एरपॉर्ट के पीछे आ जिका हुत इधर ही रहते हैं कोई पर ओके गाइश मेरे को मिलके दोनों के दोनों मोनस्टर है तो जलदे से फायर करते सिदें तो मेरे साथ इधर बहुत घंदस क्या मुंगा ये मोंस्टर बहुत ही खत्रना होते कि देर तो मेरे को करिये थाने मे मठेल पुसक्त पूरिल यो। तो अभी चल्दी से गर बेस पे अभी में जैसे बेस पे आये हम दोनों तो इधर कोछ फूर्ष्टे पा रहे थे बंदेगे तो मैं बहार जाओंगा और उसको मारने का ट्राय करूंगा तो मैं इधर डून रहा था तो मेरा फ्रेंट बोल रहा कि उदर छोड़ो इधर एक बं इंदाजर करेंगे पर इंदाजर करते करते मेरे को पता चला कि इसका तरप का असन हड़ल हा इसको मारने पड़ा क्वेदा वंद्धा ओनले इन आ रहा था तो इसको जल्दी से म Albbers निया दूटे से थोड़ा-बहुत हमको सामान मिल गया बोलिया बगयर मिल गया तो कोई जल्दी से चलते है एरपोर्ट की साइड तो गाइस में इदर जा रहा था तो मेरे को एक साइकल मिले तो भाइक बहुत ही आसान होगे आमें अभी जल्दी से आम एरपोर्ट की साइड चल चकते तो यार बहुत ही सप्राइज मिला मेरे को इदर अभी जयाता देर नहीं लगेगा तो यार ये कैसा रेंग वो साइकल का होन है वो कैसा बज रहे देखे सकते हैं ट्रेंग ट्रेंग करके तो यार बहुत ही मज़ा आता है ये सब सुनने में तो जल्दी से अभी हम चालते हैं वहाँ पर लूट लेने हमारा तो गैस मैं अभी पहुचने वाला हो यार कोई बंदा लूट के ना चला गया तो अच्छी बात है यार हमारा बाइक बिना लिया हो तो अच्छा है तो गैस अभी हमारा लूट इधर सेफ है क्योंकि इधर बाइक पड़ा हुए तो अच्छी बात है क्योंकि बाइक के अंदर फ्यूल था पहले तो ये साइकल ले ले था जर घ़लते पी तो ये तो हमारी रोल कोले पसी को कूछ घृरा नहीं था ओ भाई बहुत सारे कंपोनेट और इलेक्ट्रोनिक पार्ट पी मिल गया है तो इसको भी मारते जल्दी से ओ इसने भी फायर करना स्टार्ट कर दी है हम पे तो इसका कवस तो तूट गया है तो अभी थोड़े सा गोलिया इसको मारना पड़ेगा ओ यार कलत टाइम पे रिलोड आचाता है यार तो जल्दी से मारते इसको ओ दूसरी पर फायर गया बज गया तो ओके गया अभी इसको भी हमने मार दे आसा निसे तो जल्दी से इसका पास से जितना कंपोनेंट मिलता है ओ ती स्टील मिला और कितना दोसो स्टील मिला तो भी लेलेंगे यार बहत अच्छा है यार बहत स्टील मिल रहें कंपोनेंट मॉंस्टर से तो अभी हम तिसरी लोकिशन पर जाएंगे चल दी से तो हमारे बाइक पर फ्यूल है कि नहीं है कि हमारे फ्रेंड ने निकल दिया था मुझे भी नहीं पता सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ इह लो मॉंस्टर शे मारने से कितना हमको स्पेर मिला तो एक दो तिन मतलब कि साड़े 700 स्पेर मिल गें हमको इससे दो मॉंस्टर को मारने से 1500 स्पेर मिलते हैं ग wiel तक चार monster मार दिये तो जल्दी से अभी हम दूसरे लोकिशन पर चाते तो अभी हम में और मेरा फ्रेंड भी आ चुके अभी दूसरे दूसरे तो यह बोंव शेल्टर है गाई आपको पता नहीं होगा तो बता देता आपको बोंव शेल्टर के उपर आजने हारबर के बाजो में रहता है वो तो ऊदर एक monster रहता है तो आपको वह भी लोकिशन बता देता है तो देख सकते इधर आपको मिल जाएगा monster उपर को नई लगने वाला खीकि बहुत ज्यादा हम अफ्ग्रेड होके आये तो अभी जल्दी से इसको मार दिया है हमने तो कितना अभी हमको मिलता है सामन इसके बास से तो भाइस स्प्यार जितना कॉम्पोनेंट मिला और थे टील मिलां तो अच्छी बात यार तो अभी हमें जितने भी श्प्यार मिले है न इसबर और कहां से एयरपूट से तो उन को भी मिला के अभी हम दिसमेंडर करेंगे और बेस पर रखे ईस्को भी डिसमेंडर करने भी जाना पड़ेगा यार तो अबники ए था थो भी नगर्ज्रम चेक कर लेते और इसको भी निकल देते हैं तो जल्दी से भी बान का आर्मर ले लेते हैं तो अब निचे चलते हैं चल्दी से तो इदर मॉंस्टर है यार बहुत सारे जनरेटर के पास और इदर इदर गाईज मास्क मिलता है लेवल ढुका तो अदर यो देख सकते हो टूल बक्स पड़ा इदर मिलता ही 100 पेसें बिलता है तो अमारा यार बेक फूल है तो अभी थोड़ा बहुत सामान निकलना पड़ीगा फालतु सामान है वो तो अभी हम चलते हैं जल्दी से डिस्मेंडल करने सामान को तो अभी मैं Dysmantle करऊ यार monster बहुत परेशान कर रहे हैं कितना health कर दिया मेरा तो अभी थोड़ा time लगी है इसको Dysmantle करने में इसको रेने देते यार इसको डाल देते कछरे को डाल ले तो अभी ये last वला है तो अभी हमारा पूरा हो चुका है Dysmantle तो जल्दी से अभी बाहर निकलते यार हमारा वो मास्क है जो दिरे दिरे करके टूट रहा है तो जल्दी से अभी बाहर निकलना पड़ेगा जल्दी से तो अभी हम चलते बेस के उपर हमारा टूटा फूटा पाइक लेके अभी निकलते इधर से कोई यार दो एक दो गोली चलाएगा तो फूर जाएंगे हम तो यार इसके अंदर फ्यूल नहीं है तो हमारे फ्रेंड ने फ्यूल डाल दिया है तो जल्दी से अभी हम बेश के उपर चलते तो अभी थोड़ा ही दूरे हमारा बेश इधर से तो गाइस मैं इधर फार्म कर रहा था थोड़ा तो वहाँ पे हमारे फ्रेंड ने बोला कि हमारे बेश पे कोई बंदा क्याम कर रहा है तो जल्दी से मैं इधर जाता हूँ और देखता हूँ कि कौन सा बंदा यार तो मेरे को देख रहा है वो बंदा तो हमारी बाइक का फ्यूल निकल रहा है सायद से तो उसको पिछे से जाके उसको पता नहीं लगना चाहिए तो यह सायद वही बन्दा है जो अभी होपलाइन होगे था और उसको मार दिये था हमने तो जल्दे इसके उपर फायर करते तो 38 का हेड बड़ा है और वह आके सब वह बॉड़ी शॉट लगे उसको तो अभी हम बहुत देमेज होगा वह तो उसको रेस कर देंगे उसके उपर खत्तम गाईस तो यार इसके पास से भामस अभी यार बन का आर्मर मिला कोई बात ने और मास्क मिल गया वह अच्छी बात है यार तो यह दूसरी बाट पीट के घर जा रहा है वह तो अभी फिर से नहीं आएगा वह तो जल्दी से अभी हम इदर सब बॉन का आर्मर वह सब रख देंगे मास्क भी रख देंगे तो अभी कितना हमारे पास कितना स्पेर हो गया 775 मतलब की 800 स्पेर में लेकिया था उदर से तो 1517 मतलब की 1500 स्पेर हो गए हमारे पास तो अभी जल्दी से वर्क बैज को अपग्रेड करते थे और रेड डॉट का रेचिपी भी निकालना है तो उसको भी निकाल देंगे तो सबसे पहले रेड डॉट का रेचिपी निकाल देते हैं तो 300 स्पेर में रेड डॉट का रेचिपी निकाल रहा हमारा और इसको भी 1000 स्पेर से अपग्रेड करते थे तो दोनों एक साथ हो रहा है तो गाइस अभी हमारा रेड डॉट का रेचिपी निकाल चुगा है तो जल्दी से इसको क्राफ्ट कर लेते क्लाइम कर लेते यूज कर लेते तो अभी जितना बाक्य है उतना अभी हम डिसमेंडल करने जाएंगे जितने कंपोनेट बाक्य थे उतने हम डिसमेंडल करने आ चुके हार्बर के तो इसमें भी बहुत टाइम लगेगा तो गैस अभी ये लास्ट वाला है तो हो गया हमारा सब डिस मेटल हो चुगा है तो अभी हम निकालेंगे पॉइल बॉम का रेशिप है उसका भी बाकी है तो यार जॉंबी पीछे पड़ गया तो जल्दी भागो यार इदर से ओ भाई तो अभी पान्सो दस मतलब कि पान्सो स्पेर ओ भाई एक हजाय स्पेर हो चुगे है तो जल्दी से अभी हम निकालेंगे ओइल बॉम का रेशिपी तो जल्दी से डेली में से निकालते ओइल बॉम और अभी जल्दी से क्राफ्ट करते ओइल बॉम तो 600 स्पेर में निकल रहा है तो गैस जिसको भी हमारे ये वीडियो पसंद आयो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना तो गैस आज के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई